हमें रोजाना बड़ी संख्या में आपकी एमेल्स मिल रहे हैं जिनमें आपने ये लिखा है कि हमारे बताए हुए समस्याओं का कैसे निवारण हुआ है और आप एक स्वस्त जीवन जी रहे हैं कुछ दर्शकों ने हमें बताया है कि उन्हें अभी तक अपनी समस्याओं का समाधान नहीं मिल पाया है तो मैं आपसे कहना चाहूंगी कि हर मेल का जवाब तुरंत देना तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता पर आप थोड़ा सा धीरज रखें और हमारी वीडियोस मिल पाई है तो इसके लिए वो क्या करें देखे कई बार सही जानकारी की कमी के कारण गर्भ थारण करना मुश्किल हो जाता है आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी जिनको सही तरीके से अपनाने के बाद आप जल्द ही गर्भ थारण कर पाएंगी गर्भ थारण करने का एक निश्चित समय होता है जिस समय पर करने के कारण ही वो गर्धारण कर पाती है एक बात का ध्यान और रखें कि जरा भी टेंशन ना ले गर्वती होने के लिए बैलंस डाइट होना भी बहुत जरूरी है अपनी डाइट में ऐसी चीजों को शामिल करें जिसमें फॉ पत्यदार सब्जियां सूरज हुखी के बीच सेम के बीच संत्रे और तमाटर के जूस में भी फॉलिक एसिट के साथ साथ वाइटेमिन C और लाइकपेंट होता है जो आपको गर्धारण करने में मदद करता है इनके अलावा कुछ ऐसी चीजे भी हैं जिनका सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए वरना आपको गर्धारण करने में समस्य आ सकती है अगर आप गर्ध हती हैं तो सिगरेट और शराब का सेवन तुरंक छोड़ दें ये ना केवल आपके पेट में पल रहे बच्चे की सेहत के लिए हानिकारत है बलकि इससे आपका गर्ध पात एब्सॉब करने की क्षंता कम हो जाती है इससे आपके गर्धी होने के चांसेज भी 27 प्रतिशक तक खड़ जाते हैं कोशिश करें कि मीठी चीज़ें या तो बिल्कुल न खाएं या कम से कम खाएं क्योंकि इससे ना केवल आपको बलकि आपके होने वाले बच्चे को भी प्साब बहुत सकता है तो ये की कुछ ऐसी बाते हैं जिनका अगर आप घ्यान रखेंगी तो बहुत जल्द गर्धारन कर लेंगी और आपके गर्धारन करने के बात भी यदि आप मुझसे कोई राई चाहें तो आप मुझे इमेल कर सकती हैं अगर आपके मन में भी किसी त